हेलो फ्रेंड नमस्का स्वागत है आपका चैनल पर फ्रेंड आज मैं लेडीज या गर्ल जुराब का वीडियो शेयर करूंगी जो की बनाने में बहुत ही असान है फ्रेंड जिसको उल्टा सिधा बुनना आता है वो इस जुराब को बड़ी असानी से बना लेगा देखने मे बहुत सुंदर लगती है फेंड मैंने यह पिंक कलर लिया है कलर आप अपरी पसंद का कोई भी ले सकते हैं मैंने दस नंबर के सलाईयों पर इसको बनाया है इस साइड और उल्टी साइड दोनों साइड से उल्टा-उल्टा बुदे फ्रेंड मैंने इसकी एक तो तीन चार है इसकी जो यह बनाई है आपको नाब बता देती हूं अगुठे जहां से उल्टा स्टार्ट होता है वहां से लेके एडि तक नाब लेकर अव्धार है ले लीजिए थोड़ा सा इसको हमने इस तरह से खीचना है जादा नहीं थोड़ा से इस तरह से खीचना है नाप ले लीजिए उसके बाद उतना बना के उसका फिर हमने डबल करना है डबल बनाना है इस तरह से तो इस तरह से भी कर सकते हैं या इस तरह से नाप लेके इस तरह से आप डबल करके देख लीजिए आपका पैर इसमें आ रहा है कि निया रहा हा थोड़ा सम इसको इस तरह से खीचेंगे तो यह आपके पैर का नाप हो जाएगा तो और फैंड मैंने इसमें जो फंदे डाले है वह मैंने 28 पंधे डाले हैं अगर आपने छोटा बनाना है तो आप 26 पंदे करेंगे तो यह हमारी सिधी साइड और uencia इस तरह से फोल्ड करेंगे और कि यहां से लेकर यहां तक से लेंगे यह यहां से लेंगे झाल झाल यहां से लेके यहां तक सिलाई कर ली है अब यहां से लेके हम यहां तक सिलेंगे फेन मैंने यहां से लेके यहां तक सिलाई कर ली है अब यहां से हम थोड़ी सी गुलाई देंगे देखे फेन कैसे अब इस सॉक्स को हम सीधा करेंगे इस तरह से हमारी सॉक्स बनेंगी फेंट से अब मैं ब्लैक कलर से इसमें बीडिंग करूंगी जासे हमने बैक साइट से जुराब को हमने स्टिच किया है वहां से हम स्टार्ट करेंगे और हुक मैंने 3.75 mm का लिया है अब तीन चे लगाएंगे अगर आपकी मेरी थोड़ी सी भूल यह थोड़ी सी मोटी है तो मैंने 3.75 mm का हुक लिया है अगर आपकी उन थोड़ी बारीक है तो आप 3.25 mm का हुक ले सकते हैं इस तरहे ना अतुमत्र है तो मैंने डॉच्री कर लिया एक बार और करेंगे डभल क्लॉच्री है तो यह होगा है थी बार लगाएंगे है कि troubles फिर दो भाट करेंगे हम दो बारध डॉब गोशिया अ तो चेहन पोने डोपोशय में ले लिया तीन बार होगे हमारे डॉब लोगोशिया फिर आगे है इस तरह से करें गए स्वीप स्थीच इस तरह से बनेगा प्रनेंजण अपिति इन निने लगाएंगे बिंद्ञ निए फिर बहीँ पर करेंगे हम दो बार डबम क्रोशिया तो ह gelsi chyn को double crochet में ले लिया होगे तीन बर सिस्टाइब करेंगे जिए उस तरह से बनेंगे तो इस तभार से हम यह पूरी Socks पर बना के हम यहाँ पर आएंगे, Last में आके, यहाँ पर आके हम बंद कर देंगे, Friend मैंने पूरी Socks पर बड़िंग करके Last में यहाँ पर बंद कर दिया, अब हम क्या करेंगे Friends, अब हम Front Part बनाएंगे, Front जितना पैर डालने के लिए आपो चाहिए, ुतना रखके बागी का हम फ्रंट पाट बनाएंगे जैसे हम wash को इन कि मै यहां पर धाई बाक्त ग्नाक कि लीए इतना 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 माफ है दालने के लिए रख 있으 अब सिद्री साइठ से हमने यहां पर लाई करनी है कि थोड़ा सा पक्का कर देते हैं यहां पर अब हम क्या करेंगे इसको इस तरह से फोल्ड करेंगे यह देखिए इस तरह से हम इसको फोल्ड कर देंगे इस तरह झाल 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 इसके साथ ही प्रेंट बहुत ही सुदर सुदर बनकर त्यार हुई है इसके साथ ही प्रेंट पर कितना डिजाइन पड़के आया है अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्रीस लाइक कीजिए शेयर कीजिए अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब ने किया तो प्लीस सब्सक्राइब कीजिए धन्यावार अिन्यावार